Ayurveda Tridosha scanner, the new invention in Ayurveda medical system for status quantification of basic fundamentals of Ayurveda, Vata and Pitta and Kapha. Ayurveda Tridosha scanner Ayurveda का एक नया इन्वेंशन है जो शरीर के अंदर वात, पित्त और कफ का स्टेटस या उनका लेवल कितना है उसको ये रिकॉग्नाइज करता है और ये पढ़ता है। आज हम आपको इसके बारे में विस्तार से बताना चाहते हैं कि आयुर्वेदिक फंडामेंटल्स इस मशीन के द्वारा किस तरह से रिकॉग्नाइज करते हैं और ये किस तरह से मशीन आउटपुट देती है। हम इसके बारे में आज आपको इस वीडियो में बता रहे हैं। ये जो ये डिजिटल गैजेट है, ये फंडामेंटल्स किस तरह से रिकॉग्नाइज करती है और कैसे करती है, ये कैसे काम करता है, इसके बारे में हम आपको जानकारी करा रहे हैं। ये नई मशीन है AYURVEDA tridosha scanner, जो कि हाई क्वालिटी की डिजिटल टेक्नोलॉजी है, इसका इस्तेमाल किया गया है और इसके सेंसर बहुत ही आधुनिक किस्म के हैं, बहुत ही बेहतरीन किस्म के इसके सेंसर बनाए गए हैं और इसका जो सर्किट डायग्राम है वो हमारे द्वारा इसको पुटअप किया गया है और हमारे सहयोगियों द्वारा, जो हमारे इंजीनियरिंग कॉलेज के सहयोगी हैं, उन्होंने इसमें अपना योगदान दिया है और हमारे डायरेक्शन के अनुसार कि हमको क्या चाहिए उसके बारे में वो सारी चीज़ें दी गई हैं और ये काफ़ी प्रयासों के बाद इसको बनाया गया है। तो ये आप देख रहे हैं कि AYURVEDA tridosha scanner है और इसमें ये पता करता है कि शरीर के अंदर या बीमार व्यक्ति के अंदर कितना वायु, कितना वात प्रकोप है, कितना पित्त का प्रकोप है और कितना कफ का प्रकोप है। इसके एक नॉर्मल पैरामीटर तय कर दिए गए हैं और नॉर्मल पैरामीटर तय करने के बाद जब इसका कैलकुलेशन करते हैं तो सारी चीज़ें सब सामने आ जाती हैं। इसमें कंट्रोल करने के कई बटन दिए हुए हैं, जैसे वात, पित्त और कफ, ये आप देख रहे हैं सामने इस मशीन में। और इसमें एक इंटरफेस दिया हुआ है, एक स्क्रीन है छोटी सी, जिसमें कि नप करके सारा का सारा आंकड़ा आ जाता है। ये बताता है कि किस तरह से और कितने मात्रा में वायु शरीर के अंदर है और शरीर में कितनी इसकी मात्रा विद्यमान है। इससे एक सबसे बड़ा फायदा ये होगा कि जब पता लग जाता है कि वात, पित्त, कफ किसी बीमार व्यक्ति के अंदर कितनी मात्रा में है, तो उसके लिए आयुर्वेद का इलाज बहुत ही सरल और सुगम और सटीक हो जाता है। क्योंकि जब पता लग जाता है कि इसके अंदर व्यक्ति के अंदर किस तरह के कितनी मात्रा में वात है, कितनी मात्रा में पित्त है और कितनी मात्रा में कफ है, तो उसका जो बढ़ा हुआ हिस्सा है उसको शमन चिकित्सा दी जाए या जो बढ़ा हुआ है उसको घटाया जाए, कैसे घटाया जाए, किस तरह से घटाया जाए, इसके बारे में क्या खान पान है, क्या पथ्य परहेज है, उसकी लाइफ स्टाइल कैसी होनी चाहिए, उसके शरीर का जो आंकड़े आए हैं उसके बाद पित्त कफ के उसको किस तरीके से कम किया जा सकता है और उसको कैसी जीवन शैली अपनानी चाहिए, ये सारी चीज़ें बहुत ही सटीक और बहुत ही करेक्ट और बहुत ही एक्यूरेट मात्रा में मिल जाती हैं। इससे एक फ़ायदा ये होता है कि आप कितनी भी बार दिन में इसको चेक कर सकते हैं और इसमें कोई ऐसी नुकसान वाली या शारीरिक नुकसान को पहुंचाने वाली कोई भी ऐसी गतिविधि या इसके अंदर इतना कोई ऐसी चीज़ नहीं है जो शरीर को नुकसान पहुंचाए, बल्कि ये घंटों अगर आप चाहें तो इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और हमने अपने यहाँ जो परीक्षण किया है उसमें कई कई घंटे मरीजों का चेक करते रहे हैं, लगातार देखते रहे। जैसा कि आप स्क्रीन में देख रहे हैं कि वाता प्रेजेंस जो कितना लेवल है, किस तरह का है, ये कैलिब्रेट किया हुआ है, ये कैलिब्रेट करते हैं इसको, तो उसमें ये एक कैलकुलेशन है इसका और उस कैलकुलेशन के हिसाब से इसको कैलिब्रेट करते हैं। वो कैलिब्रेशन में जो हाईएस्ट लेवल होते हैं वो सारे के सारे इसमें देखते हैं कि कितने हैं। वात का अलग कैलिब्रेशन है, पित्त का अलग कैलिब्रेशन है और कफ का अलग कैलिब्रेशन है, जैसे कि आप यहाँ स्विच देख रहे हैं। और ये नीचे की तरफ जो एक ये 1 2 3 4 5 आप देख रहे हैं, ये इलेक्ट्रोड के लगाने के लिए और मशीन से कनेक्टिविटी के लिए ये सॉकेट्स दिए हुए हैं। ये एक पदार्थ है जो लगाया जाता है जो स्किन से और इस मशीन के इलेक्ट्रोड्स के बीच में कोई एयर गैप ना रहे और जो भी शरीर जो ट्रांसमिट करना चाहता है मशीन को वो अपने हिसाब से दे। ये इलेक्ट्रोड्स आप देख रहे हैं, ये 5 इलेक्ट्रोड्स हैं जो उंगलियों में लगाए जाते हैं, पांचों उंगलियों में, एक अंगूठा, पहली उंगली, दूसरी उंगली, तीसरी और चौथी उंगली में ये 4 लगाए जाते हैं। और ये उंगलियों में लगाने वाले इलेक्ट्रोड्स आप देख रहे हैं, तो इनका उपयोग करते हैं और बाद में जो भी सामने सारी चीज़ें आती हैं वो उनको देखते रहते हैं। आप जैसे देख रहे हैं कि यहाँ जो नॉर्मल कैलिब्रेशन है, अब ये एक कैलिब्रेट किया हुआ 863542859416 ये आप देख रहे हैं, ये इसका कैलिब्रेशन है आयुर्वेद के हिसाब से। और मशीन का जो कैलिब्रेशन किया गया है, यहाँ आप देख रहे हैं कि इलेक्ट्रोड्स लगा दिए गए हैं। जहाँ नाड़ी देखते हैं वहाँ वात पित्त कफ का जो बैंडेज है वो लगा दिया गया है, बांध दिया गया है। पांचों उंगलियों में पांच जो इलेक्ट्रोड्स हैं वो अलग लगाए गए हैं। इसमें इसी तरीके से इस मशीन में लगाते हैं जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं। और इनका कनेक्टिविटी मशीन से कर दी जाती है। तो मशीन आप यहाँ देखिए कि हाथ में कहाँ पर इलेक्ट्रोड लगाए गए हैं, अंगूठे में कहाँ पर है, पहली उंगली में कहाँ पर है, दूसरी उंगली में कहाँ पर है, तीसरी और चौथी उंगली में कहाँ पर है। तो ये इलेक्ट्रोड्स का प्लेसमेंट है और ये मशीन से जो है वो जोड़ दिए गए हैं। तो मशीन से जुड़ने के बाद फिर मशीन इसको कैलकुलेट करने लगती है और अपने कैलकुलेशन के हिसाब से जो इंटरफेस है उस पर वो अंकित कर देती है कि किस तरह का है। फिर उसके बाद उस डाटा को कंप्यूटर में ले जाते हैं और कंप्यूटर से कैलकुलेट करते हैं कि किस तरह का है। यहाँ आप देखिए पी दिखाई पड़ रहा है, ये पित्त का है, क्योंकि जो बैंडेज लगे हुए हैं उसमें जो वात का और कफ का है वो छुप गया है। तो ये सामने आप देख रहे हैं केबिल है, एक लाल रंग की केबिल है, दूसरी भूरे रंग की हल्के नीले रंग की ग्रे कलर की है। तो ये तीन जो हैं, ये तीन अलग से जो है वो सॉकेट हैं, वो उसमें लगाए गए हैं। जो एक वात का है, दूसरा पित्त का है, तीसरा कफ का है, और ये पांच ये अलग अलग लगाए गए हैं कैलिब्रेशन के लिए कि वात पित्त कफ का किस तरह से कैलिब्रेट किया जाए। तो वो कैलिब्रेशन के लिए ये लगाए गए हैं। तो बार बार इनकी आवश्यकता पड़ती है, तो इसलिए ये कैलिब्रेट करते हैं। और कैलिब्रेशन के बाद जो है फिर वो कुछ देर तक इसको लगाए रखते हैं। आप कितनी भी देर तक इसको लगा सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब ये वात प्रेजेंस जो है 1001 और पित्त का प्रेजेंस 936.5 है, कफ का प्रेजेंस जो है 946.6 है। तो ये या 9365 है, 9476 है। तो ये कफ का प्रेजेंस है और पित्त का प्रेजेंस है 9365 और वात का 1001 है। तो इससे ये अंदाजा लगाया जाता है कि हर एक का अलग अलग नॉर्मल लेवल है। तो इसमें ये अंदाजा लगाया जाता है कि वात कितनी है, पित्त कितनी है और कफ कितना है। तो इससे ये अंदाजा लगता है कि वात का जो प्रेजेंस है वो अधिक है, 1002 के करीब है, और पित्त जो है 9 से 36 है, कफ का जो है ये 9 से 51 है। ये असल में मैं अपना देख रहा हूँ तो ये मेरा आंकड़ा है और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि मेरी उम्र 75 वर्ष की है इस समय और ये 75 वर्ष का आंकड़ा है। तो ये नॉर्मल कैलिब्रेशन में इसको अगर देखते हैं तो ये कफ का जो या पित्त का कफज पित्त जो है वो ज़्यादा वो तकलीफ जो है वो बता रहा है और ये मुझे है भी, इसकी तकलीफ मुझको है भी। तो ये खाली मैं अपने शो कर रहा हूँ क्योंकि आपको बताना भी ज़रूरी है कि किस तरह से इसकी वर्किंग है और कैसे इसकी वर्किंग करते हैं, ये भी आप लोगों को बताने के लिए खाली एक डेमोन्स्ट्रेशन है। अदरवाइज इस पर मैं रोज़ाना बहुत से मरीजों का आंकड़ा निकाला करता हूं और उससे मैं ये पता करने का प्रयास करता हूं कि मुझे ये वात पित्त कफ हर एक का कितना है। उससे एक सबसे बड़ी सुविधा ये हो जाती है कि मैनेजमेंट और ट्रीटमेंट करने में बहुत आसानी होती है। जैसे किसी का वात अगर बढ़ा हुआ है या पित्त बढ़ा है या कफ बढ़ा है या पित्त कमज़ोर है या कफ कमज़ोर है, तो उससे किस तरह से निपटा जाए, ये एक सबसे बड़ी समस्या होती है। और जब ये आंकड़े आ जाते हैं तो ये बहुत ही सरलता से पता लग जाता है कि क्या है। आप देखिए यहाँ पर वात पित्त कफ का जो ये हटा दिए गए हैं तो ये आपकी समझ में आ गया होगा। और जैसा कि मैंने आपसे पहले कहा है कि आयुर्वेदिक फंडामेंटल्स का जो निदान है वो करना बहुत आवश्यक है, क्योंकि अगर ये पहचान लिए जाते हैं तो ये पता लग जाता है कि जो बीमार व्यक्ति है उसके अंदर कितनी मात्रा में ये मौजूद हैं और उनको कैसे इलाज करके हम दूर कर सकते हैं और उसकी तकलीफ को रफा कर सकते हैं।
Kanak Polytherapy Clinic and Research Center presents this video, and this video concept is done by Dr. Desh Bandhu Bajpai, BMS Ayurvedacharya, MD Medicine, PhD ETG Ayurveda Scan, Diploma Homeopathy Germany, MICR Mumbai, CRC Cardiovascular. Dr. Desh Bandhu Bajpai is inventor and chief ETG Ayurveda scan investigator and Ayurveda blood chemistry and urine chemistry laboratory test developer. याद रखें और भूलिए नहीं, असाध्य रोगों के इलाज का एकमात्र स्थान सभी बीमारियों का, जहां आयुर्वेदिक, होम्योपैथी, यूनानी दवाओं द्वारा इलाज किया जाता है। Doctor Desh Bandhu Bajpai, doctor AB Bajpai, Kanak polytherapy clinic एवं रिसर्च सेंटर, 67/70 भूसा टोली रोड, बर्तन बाजार, कानपुर, उत्तर प्रदेश, भारत। मोबाइल 8604629190 पर संपर्क करें।